लोटस आयरुवेदा इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूं उत्पल्चौधरी आज हम बात करेंगे बल्गम बाली खांसी में क्या खाना चाहिए कि मैं आपको ऐसे कुछ फूट्स बता रहा हूं जो आप खाएंगे तो बल्गम धिला करने में आपकी मदद करें तो आई शुरू करते हैं आज के वीडियो लेकिन उसे पहले बोलना चाहूंगा चैनल आपने अभी तक सब्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्क्राइब कर लें बेल आइकून की घंटी बजा दे जिससे हमारे आने वाले सभी वीडियो सबसे पहले आपको मिले साथ ही वीडियो लाइक करें फेम्ली ओफ्रेंड के साथ सेर भी करें तो आई शुरू करते हैं आज के वीडियो बदलते मौसम और सर्दियों के दौरान सर्दी खासी की समस्या होना बहुत आम बात है लेकिन इसके बाद ज़्यादतल लोगों के साथ ये देखने को मिलता है कि उन्हें गले में खरास, बलगम और गंबीर खासी का सामना भी करना पड़ता है इसके अलावा गले में दर्द बहुत मैसूस होता है जब लोगों को बलगम बाली खासी हो जाती है तो इसके करन लोगों को खास-खास का बुरा हाल हो जाता है बे जब भी खासते हैं तो उनके गले और च्छाती में बल्गम उपर तो आता है लेकिन पूरी तरह से बाहर नहीं निकल पाता है लोग खासी से छुटकारा पाने और बल्गम को बाहर निकालनी के लिए तरह तरह के नुस्के आजमाते हैं लेकिन फिर भी उन्हें आराम नहीं मिलता हैं लेकिन क्या आप जानते हैं आज जो कुछ आप कहाते हैं वह भी आपकी खासी को ठीक करने और बल्गम को ढिला करने में मदद कर सकते हैं। अगर आप बल्गमवलिक खांसी, और कुछ फूड्सust का सेवन बढ़ा दें। नो तो इससे आपको बल्गमवलिक खांसी के लक्षुन को खम करने और इससे जल्द चुटकारा पाने में मदद मिल सकते हैं। कि बल्गम वाली खासी में क्या खाना चाहिए यह मैं आपको बता रहा हूं तो आए शुरू करते हैं कि सबसे पहले कि फल खाए इसमें आप अनानास जामून और खट्टे फल खासकर अंगूर जैसे फल बल्गम को बाहर निकालने में बहुत प्रभाबी होते हैं अनानास में बायो फिलोबनोईड ब्रोमेलेन एक प्रोटियोलिटिक एंजाइम होते हैं जो प्रोटीन को तोड़ने में मदद करते हैं साथ ही इन में एंटी इंफलेमेंटी गोड़ भी होते हैं यह सूजन और बल्गम के उप्चार में बहुत प्रभाबी हैं इसी तरह एक अनफल भी गले की सूजन और बल्गम को ठीक करने में मदद करते हैं इसमें ओमेगा-3 fatty acid बहुत अच्छी मात्रा में होता है इनका सेवन करने से बल्गम कम करने में मदद मिलती है यह आपकी इम्मुनिटी बढ़ाने के साथ सूजन कम करने में भी मदद करती है मैं कुछ सब्जी आपको बता रहा हूं वो डाइट में आप सामिल कर सकते हैं हल्की उबली हुई सब्जियां ताजा मौसमी साथ इसे मार्केट में मिल जाएगा आपको बथुआ मिलेगा पालक मिलेगा मेथी मिलेगी और भी बहुत सारी जो हरी सब्जियां हैं वो आपको मिलेगी यह सस्ती भी इस टाइम पर होती हैं आप उनको आप खा सकते हैं इन सब्जियों को डाइट में सामिल करें इन्हें खाने से इम्मुनिटी मजबूत होती है और बल्गम वाली खासी के लक्षोनों को गंभीर होने से रोकने में मदद करती हैं अद्रक्त लैसोन और प्याज आज को जरूब डाइट में सामिल करें शूप और सुर्वा का सेबन करें सरदे खांसी जुखाम और बल्गम आज की समस्या होने पर इनका सेबन बहुत लाबकरी माना जाता है इन में कुछ गर्म मसाले डाले और सेबन करें यह बल्गम को कम करने में बहुत मदद करते हैं एपल साइडर बिनिगर पीएं इसमें एंटी बैक्टियल गुड़ होते हैं यहानिकारज बैक्टियरिया से लड़ने और बल्गम को तोड़ने में मदद करता है आप इसका एक चमच किसी भी हरबल चाय में मिलाकर पी सकते हैं आप वह भी नहीं पीने चाथे तो सुबह आप गरमहला गुनिगने पानी में एक स्पून एपलसाइडर बिनिगर मिलाकर के पी सकते लेकिन पानी हल्का गुंगुना रहे यह बात का ध्यान लगए तो यह था हमारा आज का वीडियो आपको कैसा लगा हमें जरूर बताएं धन्यवाद